हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे UPHESC के परीक्षा को लेके। देखिए, सबसे पहले बात करें तो इसकी वैकेंसी काफ़ी पहले आ गई, फॉर्म काफ़ी पहले आ चुके थे, भर चुके थे, सारी प्रक्रियाएँ पूरी हो चुकी थी। अब केवल इंतज़ार जो था वो था परीक्षा तिथि का, क्योंकि जहाँ तक बात करें तो प्रश्न पत्र भी तैयार हो चुके थे, तो बस परीक्षा जो है लेनी थी, लेकिन आयोग के विलंब करने के कारण, यहाँ यही कहा जा सकता है कि आयोग में उचित व्यवस्था नहीं होने के कारण, विलंब होने के कारण जो है आपकी परीक्षाएँ लटकती गई लटकती गई और अब ये कब होगा कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि जो भी सदस्य थे उनका कार्यकाल, जैसा कि आपने सुना था कि फरवरी में पूरी होने वाली थी, तो उनका कार्यकाल जो है जिन दो सदस्यों का, यहाँ आप देख सकते हैं ईश्वर शरण विश्वकर्मा और रजनी त्रिपाठी का कार्यकाल जो है 6 फरवरी को पूरा हो जाएगा। अध्यक्ष व दो सदस्यों की विदाई के बाद आयोग में सिर्फ दो सदस्य बच जाएँगे। तो जब छः में से चार सदस्य जो है होना आवश्यक है, लेकिन यहाँ सदस्यों की बात करें तो अब दो ही सदस्य जो है इसमें बच जाएँगे और इसका पूरा का पूरा प्रभाव जो है आपकी परीक्षा पर होगा, क्योंकि कब तक उन सदस्यों को भरा जाएगा, कब आपकी परीक्षाएँ होगी, तो ये कहना अब नहीं कह कहा जा सकता कि इसकी परीक्षा अब कब होगी। तो जैसे अगर बात करें कि छः यूपी टीजीटी और पीजीटी की परीक्षा जो है जैसे लटक गई, वैसे ही हाल अब UPHESC का भी हो गया है या कह दें होने वाला है, क्योंकि यहाँ भी शिक्षकों की भर्ती, सदस्यों की जो भर्ती थी आयोग में वह नहीं हुई है, पूरी नहीं हुई है। अब जो यहाँ पे संख्या है उसकी वजह से आयोग भी अब सदस्य विहीन हो जाएगा और जिसकी वजह से आपकी परीक्षा में और विलंब होने वाला है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि सारी तैयारी जो है पूरी हो गई थी। बीच में ये भी खबर आई थी कि परीक्षा जो है फरवरी में हो सकती है, लेकिन सदस्यों की कमी की वजह से अब कब तक ये परीक्षा होगी कुछ नहीं कहा जा सकता। तो ये हम कह सकते हैं कि इतने बड़े आयोग की एक लापरवाही ही कह सकते हैं, जहां आयोग अगर चाहता तो अपना कार्यकाल ख़त्म होने से पहले भी ये परीक्षाएं जो है करा सकता था, लेकिन लापरवाही की वजह से या जो भी कह लें, उसकी वजह से परीक्षा जो है आपकी आगे खिसक गई है। अब कब तक होगी ये कह सकते हैं कि अप्रैल मई में अगर ये लोग भर्ती ले लेते हैं सदस्यों की, तब तो हो सकती है, लेकिन नहीं अगर होती है तब तक भी भर्ती, तो ये प्रक्रिया आपकी और आगे जा सकती है। तो देखिए, जो भी होगा आप अपनी तैयारी को बेहतर रखिए। ये मत सोचिए कि हमारी परीक्षा देखिए समय तो बीत रहा है, लेकिन शायद आपके पास ये जो एक अपॉर्चुनिटी हम कह सकते हैं, एक मौका कि और अच्छे से उस विषय को पढ़े। शायद कुछ ऐसे टॉपिक्स थे जो आपने उस टाइम पढ़े नहीं थे, वो भी आपको पढ़ने के लिए मौका मिल रहा है, तो ज़रूर पढ़िए। और UPHESC के कोई भी टॉपिक में समस्या हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा, अगला वीडियो मैं उसी पे बना दूंगी, उसी टॉपिक पे आपका वीडियो रहेगा और तैयारी हम इसी प्रकार से करेंगे। धन्यवाद।